जो मैं आपको बताने वाला हूं तो आपको ये Password डालना है तो आपका आधार कार्ड टोटल एक सेकंड के अंदर अंदर डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों, दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, जिस वीडियो में मैंने कहा था आधार कार्ड डाउनलोड कैसे करें, तो वहीं बहुत सारे आधार यूजर्स के साथ ये प्रॉब्लम आ रही है। जब भी वो अपने आधार कार्ड को डाउनलोड करें तो डाउनलोड करने के बाद उनके आधार कार्ड की pdf में उनको Password मांग रहा है, तो जब भी वो अपना Password लगा रहे तो वहां पर उनका Password नहीं लग रहा है, तो और ऐसे में उनका आधार कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है। तो आज की इस वीडियो में आपको इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताने वाला हूं और साथ ही आपको ये भी बताने वाला हूं कि आप अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कैसे करें और आधार कार्ड को डाउनलोड करने के बाद उसमें आपको क्या Password डालना है जिसकी वजह से आपका आधार कार्ड आपके सामने आ जाएगा। फिर इजिली से आप उसका प्रिंट निकाल के आप ओरिजिनल आधार कार्ड निकाल सकते हैं। तो दोस्तों, बहुत ही शॉर्ट वीडियो होने वाली है, तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं।
वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बता दूंगा कि आपको वीडियोस को कंप्लीट वॉच करना है, जिससे आपको इजीली से पता लग जाए कि आपको वहां पर आधार कार्ड डाउनलोड करने के बाद आपको क्या Password डालना है, जिसकी वजह से आपका जो आधार कार्ड है टोटल एक सेकंड के अंदर अंदर डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको भी अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर आने के बाद आपको भी अपना क्रोम ब्राउजर एप्लीकेशन को ओपन कर देना है। तो जैसे ही आप भी अपने क्रोम ब्राउजर को ओपन कर देंगे तो यहाँ पर आपको भी अपना न्यू टैब ले लेना है। तो जैसे ही आप भी न्यू टैब ले लेंगे तो आपको सर्च वाले आइकन पर सर्च करना है UIDAI। तो दोस्तों आपको UIDAI उदय लिख के सर्च कर देना है। तो जैसे ही आप भी उदय लिख के सर्च कर देंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पहली वेबसाइट मिली है उदय नाम की, तो आपको इस उदय नाम की वेबसाइट पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप भी उदय नाम की वेबसाइट पर क्लिक करेंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। तो जैसा कि आप देख रहे हैं पहला ही ऑप्शन है इंग्लिश का, तो आपको इंग्लिश का ऑप्शन यहाँ पर सिलेक्ट कर देना है। तो जैसे ही आप भी इंग्लिश का ऑप्शन सिलेक्ट कर देंगे तो आपके सामने भी कुछ ऐसा इंटरफेस खुल के आ जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको इस एड को कट कर देना है। तो जैसे ही आप इस एड को कट कर देंगे तो उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही आप स्क्रॉल करेंगे तो आपको नीचे आना है, पहला ऑप्शन क्या मिलता है आपको यहाँ पर, पहला ऑप्शन मिलता है आपको अपडेट आधार का, तो दूसरा ऑप्शन मिलता है गेट आधार का। तो आपको गेट आधार में नीचे आना है, पहले बुक एंड अपॉइंटमेंट, दूसरा चेक आधार स्टेटस, तो तीसरा आपको डाउनलोड आधार। तो आपको डाउनलोड आधार के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप डाउनलोड आधार के आइकन पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर स्क्रॉल करना है। तो जैसे ही स्क्रॉल करेंगे तो पहला ऑप्शन आपको डॉक्यूमेंट अपडेट, अगर आपको भी अपने आधार कार्ड में डॉक्यूमेंट्स को अपडेट करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। तो उसके बाद आपको स्क्रॉल करना है तो दूसरा ऑप्शन आता है आपको डाउनलोड आधार का, तो आपको डाउनलोड आधार के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप डाउनलोड आधार के आइकन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको सबसे पहले अपने आधार नंबर को इंटर कर देना होगा। तो सबसे पहले मैं अपना आधार नंबर को यहाँ पर इंटर कर दूंगा। तो दोस्तों जैसे आप भी अपना आधार नंबर डाल देंगे तो आधार नंबर डालने के बाद आपको नीचे कैप्चा फिल करना है। मान के चले कि अगर आपको कैप्चा नजर नहीं आ रहा है यानी कि पढ़ने नहीं आ रहा तो आप कैप्चा के आगे इस एरो पर क्लिक करके आप दूसरा कैप्चा ला सकते हैं। मान के चले कि ये भी नहीं पढ़ने आ रहा तो आपको दोबारा से कैप्चा के आगे इस आइकन पर क्लिक करके आप दूसरा कैप्चा ला सकते हैं। तो यहाँ पर आपको ये कैप्चा फिल कर देना होगा।
तो दोस्तों जैसे ही आप कैप्चा फिल कर देंगे तो कैप्चा फिल करने के बाद आपको नीचे सेंड ओटीपी के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप सेंड ओटीपी के आइकन पर क्लिक करेंगे, देखिए ओटीपी सक्सेसफुली चले गया। अब किस पर ओटीपी जाएगा, जिस आधार कार्ड से भी आपका मोबाइल नंबर लिंक होगा, यानी कि आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा तो उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपने यहाँ पर पेस्ट कर देना है। तो जैसे ही आप उस ओटीपी को पेस्ट कर देंगे यहाँ पर, तो आपको वेरीफाई एंड डाउनलोड के आइकन पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप डाउनलोड के आइकन पर क्लिक करेंगे, देखिए कंग्रेचुलेशन हो गया हमारा, यहाँ पर आधार कार्ड डाउनलोड हो गया। तो दोस्तों ये देखिए आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है हमारा। ये देखिए अब यहाँ पर आपको पासवर्ड मांगता है। तो दोस्तों अब पासवर्ड आपको क्या लगाना है तो ध्यान से देखना कि चले कि आपका नेम साहिल खान है और डेट ऑफ बर्थ आपकी 2003 है, तो आपको लिखना है एस ए एच I, यानी कि कैपिटल लेटर्स में लिखना है एस ए एच I, फिर 2004 2005 जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ होगी वो आपको यहाँ पर इंटर कर देना है। मैं अपना यहाँ पर पासवर्ड लगा दूंगा, मेरा नाम है मोहम्मद, तो मैं लगा दूंगा, कैपिटल लेटर्स में लिखना है आपको, कैपिटल लेटर्स में एम ओ एच डी, ये मैंने कैपिटल लेटर्स में लिखा। अब मैं अपनी डेट ऑफ बर्थ लूंगा 2001। तो मैंने कैपिटल लेटर्स में पहले अपने चार वर्ड लिखे, उसके बाद मैंने अपनी डेट ऑफ बर्थ लगा ली। तो जैसी डेट ऑफ बर्थ लगा ली तो आपको ओपन के आइकन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप ओपन के आइकन पर क्लिक करेंगे, ये देखिए मेरा आधार कार्ड मेरे सामने डाउनलोड होकर आ गया। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से आप भी जो अपने आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों ये थी कुछ छोटी सी इन्फॉर्मेशन, आई होप कि आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी। तो दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब।